हेलो विवान, आप वेरी गुड इवनिंग टो अल आफ यो, कैसे हैं, आप लोग जल्दी से एक बार फ़रा फट से सब लोग बता देंगे कि भाई कैसे हैं अपने सबी दोस्तों को बुला लो, वेरी गुड इवनिंग, राम, जैश्ट्री राम, राधे राधे, वेरी गुड इवनिंग आप लोग यहाँ पर समझ ही गया हो कि यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि विमिय सूत्र निकालना सीखें हैं तो बच्चों, आज की class है, उसमें हम लोग बहुत सारे questions की practice करने वाले हैं आप लोगों नहीं बोला था कि मैम हमें questions की प्रेक्टिस करनी हैं अगे के जो lectures हैं जो आगे concepts हैं वो एक-एक समझ में आ जाएंगे है ना तो भाई एक बार फड़ा फट से पहले तो सब लोग आ जो एक बार सारे दो आपने से कितने बच्चों ने जो क्लास से लास क्लास हमारी देख ले थी बच्चों बल के लिए विमीय सूत्र निकालने से पहले में तुम लोगों को एक चैलेंज देती हूँ कि सब लोग जल्दी से तुम्हारे पास 30 सेकिंड का टाईम है है ना तुम मैसे सब के सब पहले मुझे वेग या चाल के लिए है ना मैंने बताया था कि विमिय सूत्र इन सबसे हट के रहोते हैं जल्दी से वेग या चाल का विमिय सूत्र फड़ापट से लिखके दिखाओ जल्दी हाँ जल्दी क्यूट बोई मैम साड़े साथ बजे आई पील का मैच चालू हो जाएगा रहे धोनी तुम्हां छक्के लगाई रहा है तुम्हें जिंदगी में छक्के कब लगाओगे भाई वो तो रन बनाई रहे दुनिया उनको तो जानी रही है पूरी दुनिया में उनका नाम तो हो रह ही बहुत ही बढ़िया बहुत ही बढ़िया दीखों बच्चों एक बार जितनों को नहीं पता है वापस बतारे हो बहुत ही देखो बच्चो वे गया चाल का फॉर्मॉला क्या होता है बीटा हमएं बता है कि अकर लिए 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 य को हो चाहे मतलब नहीं है चाहे धिकता हो चाहे बीटाजी मिन नियून्तम हो दूरी कि बेटा जी विम्य सुत्र improved higher than fourth सबस्क्aire क्या होगी को लिखते हैं ड्र क्रेंगे क्योंकि following भौतिक यहाशी uk ल॥ ॆषका पहते हो बिटा एम कि घाते जीरो एपकी पावर माइनस दॉह ती बढ़िया वेरी गुड बहुत यह सबकर यह है शक्राइब बहुत यह बहुत यह चलो आप बच्चों बल के लिए विपी सब्रूद निकालो बल के लिए विपी शुरू निकालो पहले खुद से और देखो तुम सब को एक फिर हम लोग ना मेरे और तुम्हारे बीच में कॉंप्टीशन रहेगा मुझे देखना है कि आप में से कितने बच्चे मेरे ब्राबर आंसर निकाल के आप लाप आते हो जल्दी से एक बार बल के लिए विमी सूतर निकालो हाँ जी हाँ बिटा प्रतीक जैसवाल बिट ध्यान से पहले तो जिस से भी भौतिक राशी का बिमिय सूतर निकालना होता उसका फॉर्मूला लिखो बिटा बल का सूत्र क्या होता है ?बच वितए ल कुमान गुडे टवर यह तंध कर यह पहले यहां पर देखो कि कौन मूल राशी है और कौन व्यूतपन राशी है बहुता बढ़ यह यह किसी और भॉत राशी पर डिपेंड नहीं करती है बहुत ही बढ़िया लेकिन क्या तोरेन मूल राशी है नहीं तोरेन मूल राशी नहीं है ये बेटा क्या है व्यूत्पन राशी है हम क्या करेंगे अब इसको तोड़ेंगे अब बच्चों क्या करो या तो कोने में ही निकाल लो बेटा या तो क्या कर क्या करो मिल मिल सूतर निकाल बहुत हीक जिस लोग़ा तो निकालने के लिए तूहए प्र्मुला Meta होना चाहिए क्या होता है तो बचों यह होता है विट मी परीवर्टनंब्चांच समय आरे बोलो हां कि न वी देखो अगर तुम लोग लो क्लास मे अगर देखो क्लास में अगर जो है एक्टिव नहीं रहोगे तो समझ नहीं आएगा बोलो हाग की ना बहुत ही बढ़िया वेड़ी गुड बेटा वेड़ी गुड देखो अब बचो वेग में परिवर्तन बटे समय बहुत ही बढ़िगा अब ध्यान से सुनना अगर तुम ब बाद तुम्हारी जो चाल थी वह बदल के बीटा सो किलोमीटर प्रती घंटे के रफतार से हो गई ठीक है अब बिटा तोलन का इस निकालेंगे बीटा बहुत ही बढ़िया बीटा तोलन कैसे निकालेंगे वेग में परिवर्तन बच्चों क्या करेंगे हम भाई सवा में से असी घटा देंगे कि भाई आखिरकार वेग में कितना परिवर्तन हुआ है लेकिन बेटा ये बताओ कि जो ये 20 निकल के आया है ये है क्या बेटा ये है तो वेग ही अरे यार है तो वेग ही अच्छा एक बात बताओ मैं तुमसे बोलू तुमने दो कलो चावल लिए मैंने का बेटा एक काम करो इसमें से आधा कलो चावल मुझे निकाल के दे दो है ना तो अब तुम जो आधा कलो मुझे निकाल के दोगे भाईया चावल तो चावल ही है ये बच्छो है क्या बेटा ये है तो वेग ही तो क्या मैं वेग में परिवर्तन को केवल वेग लिख सकती हू भीपलर मेंं निकल था रिख भीट की पालता है विस्थापन बटे समय और ये बटे समय तो अईसा ही रहेगा विस्थापन को दर्शाथे हैं एलसे सम में को दर्शाते हैं टी से यह समय ऐसा ही लिखा रहें दो बिटा क्या हो जाएगा एले टी की घात माइनस के वन अपॉन टी घ्रां से सुनना वेरी गोड एले टी की पावर माइनस के वन बिटा अपॉन में टी लिखा हुआ है जब ये T उपर जाएगा बेटा क्या हो जाएगा माइनस वन ये माइनस वन बेटा ये माइनस वन से क्या होगा जुड जाएगा और बेटा तौरन के लिए विमिय सूत्र क्या होगा अरे बताओ तौरन के लिए विमिय सूत्र क्या होगा ये हो जाएगा L T की घात माइनस का द बताओ कितनों से आ गया, बिटा, MLT की पावर माइनस कटो, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे, बिटा जल्दी, simple girl कह देंगे, प्यार एक धोका है, बिटा, बिलको सही का, प्यार एक धोका है, पढ़लो अभी मौका है, जल्दी बताओ, सबसे आ बिटा, जब तक solve नहीं करोगे, ये questions रठने वाले नहीं है, कि तुम exam के एक दिन पहले बैठो, सीख लो, नहीं बिटा, और अगर तुम्हें विमिय सूत्र निकालना नहीं आया, तो आगे मैं जितने भी topic समझाओंगे, कुछ समझ नहीं आएगा, और तुम सोचो कि बिलक आता है, जब हमसे हो नहीं पाता है, और तुमसे होगा, अगर तुम मेहनत करके यहाँ पर ध्यान से देखोगे, यहाँ पर मैं question करवा रही हूँ, अपनी copy वे solve करो यार, कैसे नहीं होगा भाई, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे, एक बार जल्दी से सारे बच्चे थमसब कर दो, हाँ, बिटा सारे बच्चे एक बार थमसब कर दो, जितनों से यह solve हो गया है, MLT की पावर माइनस का 2, very good, रोहित कुमार मैम आपकी बहुत याद आती है, इसलिए तुरंत आ जाता हूँ live, बिटा रोहित आप तो class 10th में 11th में आई गया हो तो बिटा आप त मौका है, मौका है, मौका है, मौका है, अच्छा अगर मैं शक्ती को निकालने के लिए बोले के निकाल पाओगे, शक्ती की विमा निकाल पाओगे, जल्दी जल्दी जल्दी, कितने बच्चे बोल रहे कि हम शक्ती की विमा निकाल पाएंगे, जल्दी बताओ, जल्दी जल क्रस्क्राइब करने निकाल एक फैठी विमां निकालो सर्फीज का पावर मेंस असंदेव हैस करें निकालना है हाँ रोको क्या कारी के गर विमा निकालना है तुम क्या करेंगे बिटा सबसे पहले तो कारी का सूथ लिखेंगे बिटा फिजिक्स क्या कहती है पहले तुम ये बताओ कि भईया फिजिक्स की अकॉर्डिंग क्या हम लोग अभी काम कर रहे हैं अगर मैं यहीं पर खड़े होक तुम्हें पूरा एक घंटा पढ़ाओं जहां पर तुम बैठे हो वहीं पर बैठ करके तुम पूरा एक घंटे का लेक्चर लो तो क्या फिजिक्स के लिए अकॉर्डिंग तुमने और मैंने कुछ काम किया बोलो हां किना किया या नहीं किया वेरी गुड हमने काम नहीं किया बहुत बढ़िया फिजिक्स के अकॉर्डिंग हम लोगों ने काम नहीं किया बीटा कारे बराबर क्या होता है बेटा कारे बराबर बल गुड़े विस्थापन होता है अब बच्चो देखो वेरी गुड अभी देखो बेटा हम लोगों ने थोड़े दर पहले बल की विमा यहाँ पर निकाली थी बिढाेखो बल का वीबिम्य सुथर हमने निकाला था है ना अब एक काम करते हैं यहां पर वापस से विम्य सुथर निकालते हैं थाप लोंग को समझ में आएगा बच्चो विस्थापन क्या है बिता विस्थापन दूरी है तो पिता इस गो हम लोग किस से दर्शाएंगे इसको बेटा हम लोग एलस से दर्शाएंगे तो यानि कि बच्चों ये तो हमारी अल्रेडी मूल राशी है ही बेटा मूल भौतक राशी है ही है ना बहुत ही अच्छे लेकिन बच्चों बल क्या है हमारी बेटा जी ये वित्पन राशी है बराबर होता है द्रविमान गुरे त्रारन बहुत नद धीस ध्यूं से देखना गया है तो हमारी मूल राशी रीपीट्म कर रही सुछ कर रही वेग में परिव्रतन बटे समय गया है वेग में परिवर्तन मतलब की वेग ही है और बेटा वेग बराबर क्या होता है बिटा वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय विस्थापन बटे समय और ये समय तो नीचे रहेगा ही बिटा विस्थापन क्या है विस्थापन बेटा दूरी है दूरी मतलब की लंबाई है हमारी जो है मूल राशी है बहुत यह अच्छे जो ध्यान से इसको ल को लिख लो यह एल कौन वाला यह यह वाला यह दूरी वाला है ध्यास बच्छों देखना M into बिटा ये क्या होगा L T की पावर माइनस का 2 बिटा इन्टू L ये L कौन सा है ये वाला L है बहुत ही अच्छे बिटा क्या हो जाएगा हमारे पास बच्चो आ जाएगा M L की घात दो T की घात माइनस का दो बताओ कितनों को समझ में आ गया Very good लिख लिया पका लिख लिया और अगर बच्चो दोखो अगर तुमें बल का याद होता तो हमनों रेकली लिख सकते थे कैसे बिटा देखो डिरेकली कैसे लिखते बिटा हमें पता है बल का विमेस हो तो अभी हमने निकाला था क्या था था M L T की पावर माइनस का टू था बिटा दूरी बिटा जी क्या है लंबाई ही है बिटा L यहाँ पर हमने लिखते तो बिटा त्रंट क्या जाता है L बिटा देखो यहाँ पर देखो बिटा देखो ध्यास देखो यह क्या है यह बिटा जी आधार समान है गाते जुड़ जाएंगी M, L की घात दो, T की घात माइनस का दो, देख लो, ये तो एक लाइन में ही आ गया, very good, very good, कितने लोगों से ये solve हो गया, जल्दी बताओ, कितने लोगों से solve हो गया, हाँ, very good, बहुत ही बढ़िया, हो गया solve, मैं मेरा भी very good, बहुत ही बढ़िया, अब निकालना आ रहा है, देखो जितना अधे practice करोगे, उतना अच्छे से आएगा, देखो बच्चों एक चीज और भी है, अगर तुम्हें formula याद होगा, तो ही कर पाओगे, अगर formula याद नहीं होगा, तो नहीं कर पाओगे, तो बच्चों हमें करना क्या होगा, पहले ज formula याद होगा, तो कर ले जाओगे, बहुत ही बढ़िया, बिटा, बिल्कुल धीरे ही समाझ, बिल्कुल धीरे धीरे ही चल रहे हैं यार, इससे और धीरे क्या चल सकते हैं, चलो, बहुत बढ़िया, ऐसे समझ माया है मैं, बहुत ही बढ़िया, very good, चलो, आजो, अब शक्ति निकालते हैं, शक्ति की विमा निकालते हैं, पहले ये बताओ, शक्ति का फॉर्मुला क्या है, हाँ, शक्ति का फॉर्मुला क्या है, पहले फॉर्मुला बताओ, हाँ, पहले शक्ति का फॉर्मुला, जल्दी, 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 शक्ति का फॉर्मुला क्या है, बच् बिटा शक्ति क्या होती है शक्ति होती है कारी करने की दर यानि बच्चों कितने समय में हमने कोञ़ काम कोई भी कारिय किया है कारिय बटए शीamp अब बच्चों देखको आपको निकालना असान हो जाएगा जल्दीस से फञ्दत मताओ अभी हो जाय अब हो जायगत शचमन और करी लिए विमांश और जाये अड़ोगोग्र का जाarakलिए फिन्स ना 6 ले समय क्यान है नीचे अफ़ोपर जाये बत्या क्या हो जाएगा माइनस में रहेगा बीटा माईनस माइनस क्या होंगे आपस में जुल जाते हैं और बीटा क्या जाएगा वीमीय सूतर आ जाएगा ml की घात दो टी की घात माइनस का तीन ये बीटा आ गहे हमारा शक्ती के लिए अगय की है Gargator वेरी गुड बिटा आयान खान बाते मत करो बिटा हाँ बिटा बाते मत करो बच्चा नहीं तो बाते कॉमेंट करते ही रहे जाओगे बिटा है ना कॉमेंट बिटा करते ही रहे कॉमेंट में ही लगे रहे होगे हो बिटा समझ लेना कि निकल जाएगा पूरा टॉपिक वेरी अगला question आपके और मेरी बीच में एक challenge है ठीक है बोलो challenge स्विकार है हाँ की ना जल्दी बताओ challenge स्विकार है पक्का ठीक है तो यहां पर मैं लिखने वाली हूँ एक question ठीक है भौतिक राशी का नाम लेने वाली हूँ उस भौतिक राशी का विमिय सूत्र आपको भी निकालना है मैं भी निकालूंगी देखते हैं कौन सबसे पहले निकाल पाता है ओके accept it very good बहुत ही अच्छे आजाओ तो अगर आपको मैं कुछ भी हिंट नहीं दूंगे कुछ भी help नहीं करूंगी सीधे आपको भी solve करना है मुझे भी solve करना है ओके चलो बहुत ही बढ़िया अगली भौतिक राशी है हमारी अगला जो challenge है वो है वो है अरे भाई वो कौन है जो मेरा जो मेरा कॉपी करेगा मैं उसको फोटो कॉपी बुलाऊंगी ठीक है चेटिंग नहीं करें भाई चीटर नहीं बनना है चीटर ठीक है मैं अपना solve करी हो तुम अपना solve करो अभी किसी का अंसर आया नहीं है साथ बच के 24 नट हुए है एक मिंट कर मैं डाइम दे दि जल्दी से जल्दी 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 मैं मैं चुपा चुपा के लिखोंगे मैं तुम्हें दिखाओंगी नहीं मैं चुपा चुपा के लिखोंगी बाई मैं चुपा चुपा के लिख रहेंगों मैं नहीं बताओंगी तुम्हें मैं बिल्कु छुपा छुपा के लिख रही हूं भाई मैं तुम नहीं दिखाऊंगी मैं नहीं दिखा लिए तुमें मैं नहीं दिखा लिए तुमें ठीक है अपना अपना तरो अपना अपना मैं ही दिखा रही वैं जिdepend गाया क्या जा अंट हुआ रही हुए आ जीडेश्य टुकर तक्सा प्रॉर क कर दो यह को ओगते हैं अस्थ नाश मोई दिखे रही हुआ है वेरी गुड बहुत ही बढ़िया बहुत ही बढ़िया बहुत ही अच्छे बहुत ही अच्छे चलो अब जिन्हों नहीं सॉल्फ कर पाया मैं बताती हूँ बिटा इस्थेते चूर्जा का सूत्र क्या होता है मतलब नहीं बहुत ही बहुत ही अच्छह अब प्रेंका उल्फ याद याद नहीं होता तो मैंने पीछे बहुत बराबर क्या होता है वेग में परिवर्तन बटे समय होता, यानि कि वेग बटे समय, वेग का विमी सुतन बटे तुम निकाल लोगे, LAT की पावर माइनस का वर्ण, अब वान बीटा समय है तो क्या होगा, LAT की पावर माइनस का 2 हो जाएगा, लंबाई बीटा जी, L, द्रविमान का M, L2, T की अब समझ मैं आ गया, हाँ चलो, निक्स है दाब के लिए, अगला क्वेश्चिन है, अगला क्वेश्चिन है फार प्रेशर, अच्छा प्रेशर वाला जो है शौट कितने बचुन देख लिया, प्रेशर वाला शौट देख लिया, प्रेशर वाला शौट देख लिया, हाँ बिल्कुल बटा ऐसा होगा की देखो और अच्छा ऑपको बता भी होत पिटा कार असल में है क्या कार और उर्जा है क्या कार और उर्जा है तो अब देख सकते हैं बच्चों यहां पर आप खुत देख पा रहे हो जब तुम गते जूर्जाक ले निकालने जाओगे न तब भी पिटा सी में ही विमी सुत्र मिलेगा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि अलग-अलग भातिक राशियों की पिटा विमी सुत्र समान हो सकते हैं कि निए दो भातिक राशियों की विमी सुत्र समान हो सकते हैं, बहुत ही अच्छे, बिटा दाब बराबर क्या हो जाएगा जल्दी, हाँ, जल्दी जल्दी जल्दी, very good, very good, very good, बहुत ही बढ़िया, अरे जल्दी डेविल क्या करें प्रेम सत्य है लेकिन प्रेमिका नहीं बढ़ा से काउंट में घ्यान दे रहा भाई बंगाली बाबा के पास जा रहे हो का यह ते बहुत अच्छे से आध है अब पूछ लोंगे तुरन का विमी सुत नहीं बता पाओ गया बल का विमी सुत नह पना फैर बाद का सट्र क्या होता है बहुत ही बढ़ा अगर सुत्र याद होगा तवी कर पाओगे तो पीटा दाब बराबर होता correspondence यह बात हमें पता है असल में पूछ तो याद करूं इक लाइन थे बढ़ाया था दाव बराबर होता है प्रणोध बटे शेदिफल प्रणोध क्या है किसी सतहा पर लगने वाला लंबवत बले जिसे मैं अगर मैं इसको ऐसे हिट करूं यह वाला फोर्स क्या होगा प्रणोध होगा तो में हिट करूं यह क्या होगा प्रणोध वाला फोर्स होगा न बहुत यहच्छे आजुआ बेटा बल्ल का विमिस तरह लता ध यह होता है एंव बिटा क्या होता है टी की पावर माइनस की और भीटा क्या होता है nні होता अना जलदी बता अरे जलदी बताओ अरे ज जल्दी, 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 बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, अभी ने, अभी ने, अभी ने, हाँ, अब आगे क्या होगा, आगे क्या होगा, जल्दी बताओ, आगे क्या होगा, जल्दी, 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 हाँ, जल्दी, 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 जल्दी बताओ जल्दी से हुआ हुआ है चलो अजर में बात को सुनो बीटा में बात सुनों में बात सुनों लेको बिटा बल है ml2 टी की पावर माइनस कर टू बिटा छेतर फल क्या होता है बताया था बिटा लंबाई गुड़े लंबाई यानि की एल की घात दो हो जाएगा बिटा क्या होगा बहुत ही बढ़िया क्या होगा अरे यार मैंजी बास नहीं आ रहा है कि रोको फिर से निकालते हैं अरे यार तुम लोग बिलकुल यार दाब बराबर क्या हो गया बल बटे छेतरफल हो गया अरे यार सुनो भाई फिर से निकालनो भाई कुछ बच्चों को अभी समझ नहीं है वापस देखो बेटा बल बराबर क्या होगा बेटा एफ बराबर होता है M into A द्रविमान गुड़े तौरन बेटा द्रविमान का विमी सोत तो बेटा जी M हो जाएगा तो अगर क्या होगा बेटा ये होगा L T की पावर माइनस का टू और बेटा बल हो जाएगा M L T की पावर माइनस का टू अब द्रविमान से देखो बल क्या हो गया M L T की पावर माइनस का टू बेटा छेत्रवल क्या होता है लंबाई गुड़े लंबाई यानि की L की घात बेटा दो L की घात दो अब ये उपर पहुंचेगा तो क्या हो जाएगा तो ध्यान से देखना बेटा ये L की घात माइनस का दो हो जाएगा माइनस का दो बीटा प्लस का वन क्या होंगे आपस बीटा जुडएंगे माइनस का टू प्लस का वन क्या आएगा माइनस का वन आएगा M L की पावर माइनस का वन T की पावर माइनस का टू और ये बीटा आगया दाब का छेत्रफल ओ survived कर विम्ह को सूत्रा बिटा पहला ही बीट चैप्टर चल रहा है बिटा, नहीं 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 बीटा, ML की पावर मैनस के वन टी की पावर मैनस का तू हां, correct answer is, very good बीटा, बीटा correct answer is, ML की पावर मैनस को वन टी की पावर माइनस का टू चलो बहुत ही बढ़िया हो गया पक्का डन अच्छा कितने लोगों ने यही निकाला था कितने लोगों ने यही निकाला था यह उपर कुछ नहीं लिखा है तो मतलब की वन है विटा माइनस का टू बहुत ही अच्छे हां बिटा बिलकुल यार आते हैं बिटा देखो डाइमेंशनल फॉर्मुला गर्ट में नहीं आएगा तो अभी हम लोग पढ़ेंगे विमिय शूत्र के अनुपरयोग पढ़ेंगे अप्लिकेशन ऑफ डाइमेंशनल फॉर्मुला ये बच्चों आपके हर साल एक्जाम में पूछा जाता है आपके विटा जी चाहें आप जेई करो चाहें नीट करो विटा जी उसमें आपके क्वेस्चिन यहां से आना ही आना है वेरी गुड बहुत ही अच्छे चलो अब आवेग का बता दो मैं आवेग का बता दो पहले आवेग का फॉर्मुला बताओ आवेग का फॉर्मुला बताओ हाँ विक्रती विमाहीन होती है बताओंगे भी अभी पहले यह बताओ आवेग का सूत्र क्या होता है जल्दी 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 आवेग का सूत्र क्या होता है डिटा आवेक का सुत्र क्या होता है जल्दी बठाओ देख்uit फेरी गूड बीटा देख्वा आवेक बडाबर क्या होगा बलगोड़े समय होगा बहुत ध्यास बचो सुझनो बलगोड़े समय होगा एक बल का विमी सुत्र क्या निकाला था ही flu क्या था ML T की पावर माइनस का 2 ML T की पावर माइनस का 2 था बहुत बढ़िया बिटा समय का बिटा क्या होगा विमी सुतर बिटा T होगा देखो T की पावर 1 बिटा देखो T की पावर 1 माइनस का 2 है बिटा क्या होंगे आपस बचो घटेंगे तो क्या होगा माइनस का 2, प्लस 1 करोगे, पीटा, क्या होगा, माइनस हो जाएगा, माइनस का 1, आएगा, M L T की पावर, माइनस का 1, यार, बताओ, इसने क्या समस्या है, एक भी समस्या नहीं है, एक भी समस्या नहीं है, यार, very good, बहुत ही अच्छे, M L T की पावर, माइनस का 1, सब का आ ग very good अच्छा सम्वेग का संवेग का फार्मुला अब अगर आवेग आ गया है तो संवेग भी कर लेते हैं चलो संवेग का विम्या सूतर निकालो जल्दी इस बार जितने दिको इस बार अगर साथे बच्चों नहीं निकाला तो भी पक्ता यही पर एंड कर दूंगे अरे अगर फॉर्मुला याद नहीं है तो निकाल लो देखो अभी तो हम लोगों ने बल का फॉर्मुला पीछे निकाला ही था, दो बार मैं निकाला सिखा चुकी हूँ, है ना, बिटा समवे क्या होता है, बल गुड़े दूरी नहीं होता है यार, बिटा बल गुड़े दू द्रव्यमान गोड़े वेग अब ध्यान से देखना बिटा द्रव्यमान तो बच्छों अपने आप में ही क्या है मूल राशी है इसको तो अम लोग कैप्टल M से लिखेंगे वेग का बताओ क्या होगा बिटा वेग बराबर विस्थापन बटे समय विस्थापन कहीं दूरी ह अब बताओ कितने लोगों को दिक्कत है हाँ बिटा देखो कर M की पावर कुछ भी नहीं लिखा है इसका मतलब कि M की पावर पॉजिटिव का वन है अच्छा एक बात बताओ चाहे थ्रे लिखाओ चाहे थ्रे की पावर वन लिखाओ बात तो दोनों की बराबर ही है ना या है की नहीं है वेरी गुड एम एल एम एल टी की पावर माइनस कवन पक्का समझ में आ गया हाँ यह यह तो बहुत आसान था यार अब यह तो मत को कि मैं नहीं आया चलो अच्छा एक बच्चा कहला है कि मैं गते जूर्जा के विमिये सुत्र निकाल लो चलो आजो गते जूर्जा के निकाल लेते हैं चलो गते जूर्जा पहले फॉर्मुला लिखो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मुला क्या होता है हाँ जल्दी काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मुला क्या होता है जल्दी काइनेटिक इनजे का फॉर्मुला क्या है बहुत ही बढ़ गा बच्चो गते जोर्जा का सोत्र होता है एक बटा दो m into v square बच्चो एक बात ध्यान रखना कि जो हमारे constant होते हैं जो हमारे नुमेरिक नंबर्स होते हैं एक दो तीन चार वन बाई टू टू पाई है ना कुछ भी बिटा कोई भी नंबर हो अगर वो constant है बिटा constant की कोई भी विमा नहीं होती है बहुत ही बढ़िया अब बच्चो विमा किसकी आएगी बिटा विमा ओनली अब बच्चो विमा होती है एल टी की पावर माइनस कवन अब बच्चो देखो देखो उपर स्कॉाइर तो बिटा क्या होगा इसमें भी उपर स्कॉाइर होगा अब बिटा देखो जब ध्यास देखना अगर अगर हम लोग ब्राकर को बिटा खोलेंगे तो क्या होगा बिटा इस घात का भी मल्टीप्लाई होगा एल की घात दो टी की घात माइनस कटू अरे बच्चो याद करो अगर सपोस्ट कोई लिखा हो ऐसा कुछ लिखा हो तो पिटा क्या हो जाएगा हम इसको ठी की पावर सिक्स लिख सकते हो जाता है लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं बहुत ही बढ़िया अब ध्यास देख लो एम एल की घात दो टी की पावर माइनस कटू अगर बेटा अगर तुम यहां पर देख पा रहे हो तो गतेज उर्जा इस्थेज उर्जा और कार्य सभी की एक ही विमा है ml की घात दो टी की पावर माइनस कटू पका बताओ हाँ ml की घात दो टी की पावर माइनस कटू जल्दी पका समझ में आ गया पका सम गया वेरी गुड चलो अब अच्व हम लोग कर लेते हैं विक्रती बीटा विक्रती आप लोग पढ़ोगे ठोसो के यांसरे गुण चाप्टर में देखो बैटा विक्रती मतलब क्या होता है जब भी हमने किसी वस्तों को कुछ दबाया है ना तो क्या हुए वो थोड़ी सी विक्रत मतलब की अपने का अकार कुछ बदल गया ठीक है अपने अकार में कैसकते कुछ परिवर्तन होगया आप वो सको मिलोग कैसके कि किसी अर्जियर धिया तो वह क्या होगया विक्रती का जो सूत्र होता है वह चाह बटा वह होता है लंबाई में व्रध्धी आपatas कहींच दिया तो तो वेटा प्रारंभिक लंबाई मतलब मतलब अब बिटा लम्बाई मतलब काँगे ये एक विमाहीन राशी है कैसी राशी है विमाहीन राशी है क्या ये बास सबको समझ में आ गई पका समझ में आगई बहुत की बढ़िया बच्चों आपके लिए एक टेलेंजर क्वेशन है ऑफ आपके लिए चालेंजर भेषिन बोलो-स्यराट है कि नहीं सब्वेब आपके लिए चैलेंजर रोटयाट ऐबच्छो कि आपको निकालना है गुलत्वा गर्षण के नियतांग की विमा की विमा यह इस्थ्तरां इस थाप्टल जी की आपको विमा निकालनी है अनकर पनीमा न क्लास की जो होमवक हैं मैंने बिटा आपको करीब करीब बिटा साथ क्वेश्चन दिये हुए और वो साथ बहुत अच्छे क्वेश्चन है आपको सॉल्व करना पड़ेगा जब तक आप सॉल्व नहीं करोगे तब तक नहीं आप आएगा ठीक है और हाँ बहुत ही बढ़िया हाँ आप जबर मेरी बात को जब ध्यान सुनना तो बच्चों आप वो करना क्या है गुर्टवा कर्शन स्थरांग की विमा निकाली में रिखाल से क्वेश्चन आपको होमवक ही मिल जाएगा वहाँ बरुचों आप करो क्या आप प्रॉपर दिस्क्रिप्शन में लिंक दि करोगे सारे क्वेश्चन दिये हुए ऐसे टिक टिक मत करना कि वहाँ पर बकल बंबे को बोल करके माना कर रहे हो ना जय माता दी बोल के टिक लगा दिया नहीं प्रॉपर सॉल्व करोगे बिटा इन सारे ही जितनी मैंने फॉर्मलिस लिखवा है इनकी वापस सिगर प्रैक् समझ नहीं आए गया इस बात को ध्यान रखना बहुत ही बढ़िया विमा वाले क्वेश्चन करेंगे मैं पांच क्वेश्चन लेकि आई हूं क्योंकि अगर विमीने सूत्र निकालना नहीं आता होगा तो बच्चों आज क्लास समझ में आएगी ही नहीं क्योंकि बेटा इस का मैं यूज कपे करना है तो बच्चों इसे बोलते हैं विमीए सूत्र के अनुपरयोग है ना बच्चों आपको क्या आघ की जो क्लास है उसमें हम लोक्ति क्या में है को बोला था एज़ा पिटा जी आपको चैलेंज दिया था कि अग जो है शक्ती की विमा क्या होती है जल्दी बताओ बच्चो शक्ती की विमा क्या होती है फड़ा फट से एक पर जल्दी से तो फटो जल्दी सब्टो करना होगा है ना उर देख लो अगर तफ लगेगी अगर तुम लोग सौल्व नहीं करोगे अगर नहीं सीखोगे सौल्व नहीं करोगे हर क्लास लगेगी और एक क्लास करके छोड़ते जाओ गर यहाद रखना कि आपका 10th में तो जो है न परसेंटेज यहां पर था और 11th में परसेंटेज सीधे यहां पर होगा और उसमें किसी और का दोश नहीं सिर्फ और सुर्फ आप ही जिम्मेदार होगे इस बात को ध्यान रखना तो इसलिए बच्चो पैन और कॉपी के साथ बैठो जितना बता रही हूं उतने questions साथ साथ practice करते जो very good देखो बच्चो शक्ती बराबर क्या होता है तो बेटा शक्ती और कुछ नहीं बलकि कारे करने की दर होती है यानि बच्चो कारे बटे समय अब बेटा कारे बराबर क्या होता है बल गुड़े विस्थापन हैना बेटा क्या होता है कारे मैंस का 2 बच्चो देखो विस्थापन क्या है बिता विस्थापन और कुछ नहीं बल्कि प्रकार की लंबाही है तो हमक्या बोलेंगे बिता अब भीक्ताइऑ समय क्या हमारा टी ध्यांस बच्चो देखिएगा वेडिगुर बच्चो यहां से क्या जाएगा म एल की पावर 2T की पावर माइनस कत रुए वेरी गुड जितने बच्चे बोल रहे है option number A वो उनका बिल्कु सही है वेरी गुड चलो आगे बढ़ेंगे हाँ बच्चा जस्ट अभी क्लास start करें जस्ट अभी क्लास start करें बच्चो यह second question है जल्दी बताओ कह रहा है आवेग का वेमिय सूत्र क्या होता है और यहाँ पर आपको दिया भी गया है आवेग बराबर बल गुड़े समय मैं मुझे साफ नहीं दिख रहा है बेटा अगर साफ नहीं दिख रहा है इसका मतलब कि आपने जो है ला क्वालिटी थोड़ी से लो करके रखी होगी उसको बेटा जी थोड़ा से बढ़ा लो बच्चो जल्दी बहुत आसान है बहुत ही जादा आसान है कह रहा है कि आवेग बराबर है बल गुड़े समय अब बच्चो बल का तो हमें पता है विमिय सूत्र क्या होता है M L T की पावर माइनस का 2 बच्चो समय क्या होता है बच्चो समय T होता है ध्यांस बच्चो देखो बच्चो जब T की पावर कुछ नहीं मदलब T की पावर 1 है जब बच्चो यह 1 बच्चो बच्चो यहां से क्या आ जाएगा यह आ जाएगा MLT की पावर माइनस का वन option number B very good बहुत ही बढ़िया सुरजीत, सुरजीत, अंकेश, माही बहुत ही बढ़िया बेटा very good, बहुत ही अच्छे हाँ very good बेटा, बहुत ही अच्छे बिल्कुल सही का option number B आगे बढ़ेंगे शाब बाश जितने बच्छे question solve कर पा रहे हैं, इसका मतलब यह मालो कि अब तुम्हें जो है ना, जो इसके अनुप्रियोग है, जो इसके application से वो बहुत ही अच्छे समझ मा आ जाएंगे, तुम्हारे बिटा जी exam में कम से कम मालो 3-4 number पक्के हो गए है, फड़ा-फट से स्टार्ट किया है, क्या नहीं बिटा, आज स्टार्ट नहीं किया, लेक्छे नमबर 6 है इसका, हाँ, बच्छे कौन सी राशी की विमा, उर्जा की विमा के समान होती है, very good बिटा, संबुल ने सही आंसर दिया है, very good, बहुत यच्छे, उमंग बहुत यच्छे, बहुत सरे बच्छे बोल रहे है, option number D, और हमें पता भी है, जितना कार है, उतनी उर्जा, जितना आम काम करेंगे, उतनी एनर्जी, बच्छो, जितनी उर्जा, उतना कार, obviously, तो हम क्या बोलें, कार और उर्जा की विमा क्या होगी, बराबर होगी, है ना, आजो फड़ा-फट से, अब बच्छो, यहां भी कह रहा है, इस्थितेज उर्जा की विमा क्या होगी, जल्दी निकालो इस्थितेज उर्जा की विमा, very good, बिटा, very good, हाँ, फड़ा-फट से आप राजो, इस्थितेज उर्जा की विमा क्या होगी, यहर बच्छे देखो, जिन की पहली क्लास होगी, उनको समझ नहीं आ रहा होगा, obvious कैसे करें, यहर बैकलोग आने ही क्यों दे रहे हो, किलियर करने की ज़रती नहीं पड़ेगी, बहुत यह रही है, यहाँ पर फड़ा-फट से बच्छों आजाओ, देखो, इस्थितेज ऊर्जा क्या होती है, MGH होती है, वैसे बच्छों याद रखना, चाहें स्थितेज उ क्या होगी जाएगी बच्चों यहां पर क्या है गुरुत्विय तEMA ही हो चाहे गुरुत्विय तरण हो चाहे कौनों सा तरण हो बच्चों इसकी विमा क्या क्या होगी एलकी की साथ सबस्क्राइब Extra रखना यहां सबस्क्राइब पावर 2 T की पावर माइनस का तू यहां से बच्छों हमारे पास आ जाएगा M L की पावर 2 T की पावर माइनस का तू आप्षिन नमर B very good बेटा very good option number B is the correct answer बहुत ही अच्छे बहुत ही अच्छे आगे बढ़ेंगे बच्छों फटाफ़ सागे बढ़ेंगे लास्ट कोस्टेन एज के बाद हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं आज की क्लास का बहतरी टॉपिक और आपके एक्जाम में आने वाला क्वेश्चन तो विद्यो धारा की विभा क्या है जल्दी बता दो राज्रावत के हैं कि मैम हम्भी बताते हैं आप वहारा नाम नहीं लेती हैं बच्चों यहां पड़ा नाम बहुत जल्दी ऊपर चले जाते हैं तो इसलिछ नहीं हो हुशmar का और नाम थ्जोड़ा से लेने में दिक्कत हो जाए ब्लाया से जल्दी लिए दार्क अगर यह नहीं कर पाए तो रहा पर बैठेव वहीं से गिर जाओ बेड़ पर बैठेव तो बैट से कूच जाओ अगर चेयर बैठेव थी ए सकूच जाओ इतना आसान गुश्चन है हैं यहांपर पैला क्वेश्चन है लगतर पच्ते का बघ्चो यहां पर चुकि क्यून को ऑप्चों क्यूं क्यू है तो यहां पर हम क्यूं ही लेंगे तो बच्चों इसकी विमा क्या हो ग tutorial यह तो अगर देखा रहें तो तो यह तुर क्यों कि की पावर माइनस का 1 कि यूद्य की पावर माइनस का 1 कि अगर आप लोग ध्यान दे पारे हो बच्चों तो देखो हमारे options में M भी दिया हुआ है L भी दिया हुआ है तो बीटर देखो चूंकि M L तो हैं नहीं तो हम क्या लिखेंगे M की पावर 0, L की पावर 0, Q, T की पावर माइनस का वन, और अगर आप लोग थोड़ा सा अपनी आखों का सही इस्तमाल करेंगे, तो आपको दिखाई देगा, option number 1 यही है, option number 1 यही है, यानि कि आप very good, जितने वच्छे option number A कह रहे हैं, उन्होंने अपनी आखों का बिल्कों सह इस्तमाल किया है, और उन्हें साफ साफ दूर से दिख गया, कि M की पावर 0, L की पावर 0, T की पावर माइनस का वन, क्यों, यह हैं हमारे जो है, विद्यधारा की विमा, very good, very good, तो फ़रा फट से बेले यह बता दो, कि आप में से क्या सबको, विमी सूतर निकालना आ गया ह जल्दी से एक बार थमसाब कर दो, इसके बाद बचो हम लोग स्टार्ट करेंगे, आज का टॉपिक जल्दी, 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 टाइंग नहीं है, बहुत ही सई टाइंपर बचो दो हम लोग क्लियर कर लिया है, तो बिटा जी हम लोग देखने वाले हैं विमी सूतर के प बहुत सारी अप्लिकेशन है, क्लास 10 से बच्चो आपने पढ़ा होगा, एप्लिकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, पढ़ा था कि नहीं पढ़ाता है, जल्दी बताओ, मैं मैं तो आपको बुग्गू बलाँगार, यार मैं को छोड़ो पहले, विमी ये सूतर को पकड़ो, जल्दी से, आपने बढ़ा था बच्चो, एप्लिकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, बिटा एप्लिकेशन का मतलब क्या होता है, कि हम जिस चीज़ का जहां पर इस्तमाल कर रहे हूं, अच्छा, फिजिक्स में आजो, हम लोगों ने पढ़ा था, उश्मिया प्रभाव की अ डाला, है ना, तो बच्चो, ये क्या था, वेद्यो धारा का उश्मिया प्रभाव का अनुपरयोग, उसी प्रकार से बच्चो, आज हम देखेंगे, कि आखिरकार जो हमने ये डाइमेशनल फॉर्मुला बनाए है, इनके अप्लिकेशन क्या है, तो बच्चो, सबसे पहला ह सिध्धान्त पहले क्या कहता है, इसको सुनो, विमिय समांगता सिध्धान्त बच्चो कहता क्या है, पहले इसको सुनो कि आखिरकार विमिय समांगता सिध्धान्त का मतलब क्या है, बिटा फिर बता रही हूँ, अगर इसको मिस कर दोगे, नहीं सीरियस लोगे, बिटा बता बताओ छोटा से एक्जाम्पल ले रहे हूं बच्चों हम लोगों ने बच्पन में मास पढ़ी हुई चोटे में समने प्लस माइनस सीखा था तो अच्छे बात बताओ बच्चों क्या आप लोग 10 सेंटीमीटर में 10 किलोग्राम को जोड सकते हों क्या 10 सेंटीमीटर में हम 10 कि किलोग्राम को जोड सकते हैं हाँ की ना जल्दी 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 हाँ फटाफट से पिटा फटाफट से क्या हम लोग 10 मीटर में 10 किलोग्राम जोड सकते हैं ग्रविमान में लंबाई कैसे जोड़ देंगे है ना बिल्कुल सही का वेरी गुड यह बच्चों लोग नहीं कर सकते हैं तो पहली चीज तो यह है कि यानि कि जो है हम लोग कभी भी ऐसा नहीं कर सकते हैं कि जो है एक सेंटीमीटर में हो एक किल्यानी कि एक दूसरी भौतिक राशी है एक दूसरी भौतिक राशी उसको टाके जोड दिया यह पॉस्पिबल नहीं है अच्छा वाद दूसरा सुनों क्या बच्चों हम लोग कभी ऐसा कर सकते हैं क्या कि 10 सेंटी मीटर में 100 मीटर जोड़ दें क्या ऐसा पॉसिबल है जल्दी बताओ क्या बच्चों ऐसा भी पॉसिबल है क्या क्या ऐसा पॉसिबल है बच्चों कि हम लोग 10 सेंटी मीटर में 100 मी तो सेंटीमेटर में चेंज करेंगे या फिर सेंटीमेटर को मीटर में चेंज करेंगे है ना यही करोगे आप भी यही करोगे बिल्कुल सही का यानि बच्चो कहने का मतलब क्या है कहने का मतलब यह है कि हम क्या लेंगे बच्चो समान यूनिट्स लेंगे है ना समान तो यानि कि बच्चो समांगता का मतलब क्या है बिटा समांगता का मतलब यह है कि जब भी हम लोग प्लस कर रहे हैं है ना यानि बच्चो दखो जब भी हम लोग जो है जोन रहें तो इसका मतलब क्या होना चाहिए इसका मतलब यह होना चाहिए कि यह हमारे पास यह यूनिट चाहिए ये भी बराबर होना चाहिए ये भी बराबर होना चाहिए अब बच्चों हम लोग देखते हैं कि विम्य समांगता सिध्धांत क्या है बच्चों बिलकुल इसी के जैसे बिलकुल इसी के जैसे बिटा कि विम्य समांगता सिध्धांत का मतलब यह है कि अगर कोई भी स बराबर होनी चाहिए, एक जैसी होनी चाहिए, क्या ये बास समझ रहे हो, क्या ये बास समझ रहे हो, वेरी गुर बच्चों, ध्यास बिटा देखना, यह बच्चों माल लो कि हमारे पास ऐसे कुछ, कोई ऐसी कोईशन लिखी है, तो इसका मतलब क्या है, जो A है, बिटा A की विमा, B की विमा, और बिटा जी जो राइट साइड में लिखा हुआ है, उसकी विमा क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए, हाँ फिर से रिपीट करेंगो, डॉन्ट वारी, फिर से रिपीट कर रही हो, देखो फिर से सुनना, मालो ऐसे लिखा हुआ है, A प्लस B उसका मतलब क्या है पहले चीज़तों यह कि यानि कि बच्चो की विमा गूनी चाहिए इन सभी की विमा एक होनी चाहिए है ना इन सभी की विमा एक होनी चाहिए सभी की विमा एक होनी चाहिए सभी का भगवान एक है है ना सभी का भगवान एक अरे displacement reaction नहीं है बाई या chemistry ना लगाओ अरे chemistry मत लगाओ यार chemistry पर उतर रहे हैं तो बच्चो पहले तो एक छोटा सा पॉइंट लिख लो ताकि तुम्हें याद रहे हैं ना छोटा सा पॉइंट ये लिखू कि विम्य समांगता अब देखो बच्चो इस सिधांत से हम लोग बेटा जी हमारी भौतिकी में जो समी करण हैं भौतिकी में जो स कमी करण है उन्हें की शुधता की जाच करने वाले हैं कि क्या वो विमिय रूप से सुद्ध है क्या वो विमिय रूप से सही है पहले बताओ क्या ये बात किलियर हो गई है यह सो नौट बच्चों बता रहे हूं अब इंपॉर्टेंट पार्ट स्टार्ट होने वाला है यहीं बिटा सीधे यहीं क्वेश्चन नहीं आएगा यहीं क्वेश्चन लिखाओगा वेरी गुट यह अभी तो मैंने कोई बात बोली नहीं है इसी को दस बार रिपीट करवा दोगे तो आगे कैसे टॉपिक पढ़ेंगे वेरी गुट बेटा बहुत बढ़िया हां बिटा विमिय शुद्धता का मतलब यह होता है कि अगर सभी पदों की विमाएं क्या हैं समान है तो वो क्या है शुद्ध हैं अगर विमाएं समान नहीं तो मतलब अशुद्ध हैं सिंपल से मतलब यह हैं अगर सभी अगर सभी प पर इसको लॉल लिख लेते हैं इसके बाद आगे बढ़ेंगे वच्छों मैं बहुत ही शॉट में लिखवा रही हूं बाएं पक्ष के सभी पदों की विमा ब्लकुर शॉट में लिखवा रही हूं वसे इतना याद रखना बराबर दाएं पक्ष के सभी पदों की विमा आपस में बराबर होनी चाहिए तो अब बच्चों सीधे चल रहे हैं question करने और बत्चों हम लोग dart करेंगे घौतिक के सबसे most important सबसे famoo equations कोई सकता है कि famous equations कौन सी है कोई बता सकता है हाँजी सर्वे स्टैटरी कोई बता सकता है क्या कि सबसे famous equation कौन है हमारी ज़ से भोतकी की फिजिक्स की most famous equations कौन है जल्दी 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 एकॉस टो mc square नाई मही ने बिलकुल सही का है मही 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 वेरी गुड मही वेरी गूड सुर्जीत वेरी गुड उतकर्श ने उतकर्ष ने गलत बोला हुआ है हमी नाक्षि वेरी गूड बेटा ले कुएशन यार क्लास 9 वे पढ़ा था किया पढ़ा कि था समीकरण देखे थे विटा गती गभिवस्वाद्र देखे थे बेटा गती के निचे के बढख़ाइट जस्टार श्लतों ऐस इक उसनल को यह देखेंगे रायमेंशनल यह ती स्कॉर्क भात है बार्झ-घ। बिलकुल अब तरह ध्यान से देखो अब मैं तुम्हें लगवाने वाली हो यहां पर टिक बिटा इस से क्वेस्चन को नोट कर लो इसमें लगा लो बीएस स्टार्ट बिटा बीएस मतलब की हमारे बोर्ड के लिए हमारे स्कूल एक्जाम के लिए most important question बिटा यह question आप में से बहुत सारे बच्चों की स्कूल में आने वाला है क्योंकि यह question हर साल पूछा जाता है अगर यह नहीं पूछेगा तो यह पूछ लेगा वैसे बच्चों यहीं पूछता है क्योंकि इसमें एक जो है न एक छोटी सी बात है इसलिए बच्चों एस बड़ाबर यूटी प्लस हाफ एटी स्कूर यह question पूछेगा ही पूछेगा कहेगा कि अहां बच्चों आपसे कहेगा हाँ बेटा आपसे कहेगा कि विम्य समांगता सिध्याफर विम्य रूप से प्रूफ करो कि जो यह equation है जो यह समी करण है यह बिलकुल सह ही है यह गलत है है ना बहुत इससे सूटार्ट करेंगे बच्चों अपने कॉपी ऑटी बिल्खना है इस तरभ दूर-दूर लिखना ऐसे दूर-दूर व यू प्लस तो यानि कि बच्चों हम देखने वाले हैं कि जिनकी विमा समान होगी वो ही आपस में जुड़ेंगे जिनकी विमा में बेटादी समान नहीं होगी वो आपस में ना तो जुड़ सकते हैं नहीं वो एक्वेशन हमारी सही होगी तो बच्चों व बराबर यू प्लस 80 ऐसे लिए कौपी में। एसे लिख लिए हां बिलकुछ कॉपी मैंसे लिख लिए बहुत यह अच्छे आजओ बहुत यह चैजिए आजो आजओ आजो अब जिनके यहां पर हम लोगी हो फर्स्ट स्टेप है वह तो हमने कुएशन लिए सभी का विमी आ सूत्र लिखेंगे वी और किया है एल कि पावर माइनस कवन याद ही नहीं है बेटो बेटो विस्थापन बसे समय याद करो विस्थापन क्या है लंबाई है बच्चों समय क्या है ट है T उपर जाएगा, क्या बन जाएगा, L T की पावर माइनस कवन, बहुत बच्पन में सिखाए थे, जली बताओ, सही है, very good, very good, बहुत ही अच्छे, L T की पावर माइनस कवन, अब हमें ये देखना है, कि जो ये ओला जो U लिखा हुआ है, क्या इस पद की विमा ये है, या फिर क्या इस वाले पद की विमा भी यही है, अगर U की विमा भी यही निकली, 80 की विमा भी यही निकली, तो हमें क्या बोलेंगे, कि ये equation बच्चों क्या है, बिटा ये equation विमियर रूप से शुद्ध है, विमियर रूप से सही है, क्या ये बास अब को समझ में आ गई है, बहु बहुत ही बढ़िया बेटा एल टी की पिटा पावर क्या होगी माइनस का वान ये भी होगी बहुत ही अच्छे अब ज़रा यहां पर ध्यान दो बच्चो ए क्या है ए है त्वारण अगर ए त्वारण है बच्चो त्वारण की विमा क्या होती है बेटा त्वारण की विमा हो यानि कि हम देख सकते हैं कि सभी कि विमा हे हर एक पद की विमा है वो क्या है बराबर है यानि कि जो left hand side में जो पद है उसकी विमा right hand side की जितने बिटा पद हैं इन सभी की विमा क्या है आपस में बराबर है very good तो हम क्या बोलेंगे कि जो हमारा पहला equation है बच्चों जो यह हमारी फर्स्ट equation है बिटा वी बराबर यू प्लस 80 यह क्या है यह बच्चों विमियर रूप से शुद्ध है क्या सब को समझ में आ गया क्या सभी को समझ में आ गया वेरी गुड बेटा वेरी गुड बेटा बेटा डाउटनेंट क्लास 11 साइंस बेटा तु है जब यह समझ नहीं आ रहा तो एस बराबर यू टी प्लस हाफ वेटी स्क्वाइड कर समझ माएगा बहुत यह आसान है भाई बिटा यू बच्चों दो यू आरे याड नाइन्थ में पढ़ा था ना वी क्या होता है अंतिम वेग होता है यू होता है प्रारंभिग वेग बच्चों वेग वेग होता है चाहें अंतिम हो चाहें प्रारंभिग हो यहीं हमने पढ़ा था कि जो डाइमेंशनल फॉर्मुला है वो सभी का एक होगा विमिय सूत्र बच्चों एक होता है है ना तो बच्चों देखो चाहें कोई सभी वेग हो चाहें प्रारंभिग यहां बछो चाहें 20 मेट बाद कर वेग हो बच्चों वेंशक्त विमा Defi plain use h dispers हमेशा बराबर law Esoda रहेगा एक ही रहेगा बहुत नहीं नहीं याने में मेरस्फर मतों को ध्यान से देखो तसलेंट में बात को ध्यान से देखो मेरी बात को ध्यान से देखो यह गलत बाति योडा दो कि गलत हो जाएगा मैं है जो जोड़ी कर रहे हैं कि अरे विम्हांइ समान हैं उन्स सभी कि विमाय समान है अगर विमाय समान होंगी तो यह तो जुड़ी जाएंगी इतना दोंको पता है हमें विमी रूप से देखना है क्या सभी पदों की विमा समान है जोडने मत लगना गलत हो जाएगा हाँ अरे गलत हो जाएगा बाई गलत हो जाएगा हाँ वेरी गुड बिटा वेरी गुड बचो अब हम लोग लेने वाले हैं दूसरी एक्वेशन एस बराबर यूटी प्लस हाफ एटी स्कार ध्यास देखो बच्चू बिटा यह most important question अगर यह नहीं आया और अगर तुम्हें यह नहीं आया तो फिर तुम्हें कुछ नहीं आ सकता यह माल लो क्योंकि हम लोग बहुत ह ही basic से चल रहे हैं और बच्चो दूसरी चीज़ यह है यह question आपके exam के लिए बहुत ही important है कि बहुत ध्यान से देखना बिटा विमिय रूप से हम क्या कर रहे हैं समी करण की भौतिक के समी करण की शुद्धता की जाच कर रहे हैं मैंने फिर बोला स्टार्टिंग में लिखवाय था कि शुद्धता की जाच का मतलब क्या है कि एलचेस में जितने भी पद हैं आरचे प्लस हाप अब्लूती इस अघ इस पद की विमा अगर इन तीनों की विमा क्या है बराबर है तो तो ही बच्चों क्या होगा, ये जो समीकरण है, वो विम्य रूप से शुद्ध होगा, क्या ये बास सबको समझ में आ गया, सबको समझ में आ गई, हाँ बिटा बिल्कुल सही का, S बराबर, UT ब्लस हाफ 80 स्क्वेर, अब हमें इस equation को देखना है, कि क्या ये विम्य रूप से स सबक्ति है, ये बास सबको समझ में आ गई, समझ में आ गई, बिटा, डाउटनेट क्लास 11 साइंस, बिटा, आप एक काम को, क्लास को जस्ट अभी-कभी छोड़ के चले जाओ, ये तो बता रही हो, ब्लॉक करवा दोंगे, चुप-चाप चले जाओ, ठीक है, यहां पर अग करने तो भाग जो, यहां से पहले बता रही हो, ठीक है, बिल्कुल, हाँ बिटा, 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 सेकेंड एक्वेशन ही कर रहे हैं, बिटा, सेकेंड एक्वेशन ही कर रहे हैं, सेकेंड एक्वेशन ही कर रहे हैं, चलो यहां पर आदो, बचो बहुत ध्यान देन बहुत ही ध्यान देना बच्चा बेटा एस की विमा क्या होती है बच्चो एस यहां पर क्या है विस्थापन है बच्चो एस यहां पर क्या है विस्थापन है हम जानते हैं हमने जो है बच्चो नाइंथ क्लास में एक्वेशन पढ़ी थी एस बराबर यूटी प्लस हाफ 80 स्क होती है होती है यानि कि बच्चो अब हमें ये देखना है कि क्या इन सभी पदों की विमाल है निकाले मज़ा आएगा को अगर सभी पदों की विमाल हुई तभी क्या होगा ये समीकरण विम्य경 से Сत्य होगा बच्चो इसमें एक important बात है बहुत important बात है जो आपको सिखानी है इसलिए ही बच्चो ये question हर साल जो है एक्जाम में पूछा राता है बहुत ध्यास बचो देखेगा बच्चो देखू अब बिटा लो योटिक लिए देखने वाले हैं बिटा यू क्या है वेग है बि टि क्या है समय है बच्चो समय के वीमारता क्या होती है अब अगर हम दोनों को सॉल करें यह minus european है यह plus cover बच्चो क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा और यहाँ से आ जाएگा ल और मिल इसा बहुत ही बढ़ेगे बिटा वेरी कूड बच्चो ध्यास देखो अब जोने इसको देखो बच्चो देखो एक बात नोटिस करना कि जहां पर लिखा हुआ है वन बाई टू बच्चो बच्चो जितने भी कॉंस्टेंट होती हैं कॉंस्टेंट की विमा नहीं होती है बच्चो कॉंस्टेंट की विमा नहीं होती है किसी बच्छो नंबर की विमा हम लोग नहीं निकालेंगे गता हम अनकी विमा होते हैं बच्छो तेखो डिए हमारा त्वारण हे क्या होती है एल टी की पावर माइनस का टू अगर जिसको याद नहीं है याद कर लो बच्चो तुरन बराबर क्या था बीटा ये था बच्चो वेग में परिवर्तन बटे समय यानि कि बच्चो वेग बीटा जी क्या है एल टी की पावर माइनस वन है बच्चो समय क्या है टी है ये टी उ को विमा निकालना आता है उन्होंने प्रूफ कर भी लिया होगा उन्होंने प्रूफ कर भी लिया होगा बचो बगल में क्या लिखा है इसका बच्चों मतलब क्या है कि T क्या वर्ग, T की पावर 2, T की पावर 2, बचो ध्यास देखो, ये माइनस का 2 है, बेटा, ये प्लस का 2 है, जब हम इसको भी solve करेंगे, तो ये क्या बन जाएगा, L बन जाएगा, और इस प्रकार से हमें सभी पदों की विमा L, L, L बन गई, और हम क्या बोलेंगे, कि गती क समी करन बेटा जी क्या है, विमिय रूप से शुद्ध है, क्या ये किलियर हो गया, सब को समझ में आ गया, बहुत ही अच्छे, सब ने साथ में कर लिया, कितने मच्चे साथ में solve कर रहे हैं, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छा, तो हम क्या बोलेंगे, ये समी करन वि विमिय रूप से सत्य है, विमिय रूप से सत्य है, अब बिटा ध्यांस देखना, नोट कर लो, उसको को नोट करना है तो, हाँ बहुत यच्छे very good बहुत ही बढ़ेगा ल-L-L very good बहुत यच्छे बच्चो दोगों आप दर ध्यांस देखना मैं आपसे पहली कर लेठा बिटा very good शिवा very good बहुत यच्छे बहुत हैं हाँ जे 및 important बात का है important point क्या है वो ध्यान सुना बचो important point बच्चो यह है important point बच्चो यह है कि अगर आप लोग notice कर पा रहे हो होतो हमारा equation था S बराबर UT plus half 80 square ठीक है लेकिन बच्चो जब हमने इसको विमिय रूप से प्रूफ किया था तो बेटा जी हमने 1 by 2 नहीं लिया था 1 by 2 नहीं लिया था तो यानी कि बच्चों हम क्या बोलेंगे कि कोई भी एक्वेशन कोई भी एक्वेशन अगर विमिय रूप से सक्ति है तो यह जरूरी नहीं है कि वह भौतिकी में भी सक्ति हो अब अच्छा एक बात बताओ अगर हम लोग विमिय रूप से देखें तो बेटा के लिए ही सही है ऐसा बरापर यूटी प्लस 80 स्क्वार पर बच्चो फिजिक्स में तो ऐसी कोई एक्वेशन होती ही नहीं है फिजिक्स में बच्चों कौन सी एक्वेशन है बीटा बेटा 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 बहुत ही अच्छे बच्चों हम क्या बोलेंगे कि जो यह एक्वेशन है यह विमिय रूप से सत्य है ऐसा बराबर यूटी प्लस 80 एक्वेशन होती ही नहीं है क्यों नहीं होती है मैं बेटा पवनी दुबे क्योंकि जो है न्यूटन सहाव ने वन बाई टू लगाके दिया था इसलिए बचों सब्सक्राइबर यूटी प्रस हाफ एटी स्कार एक्वेशन होती है तो हमें क्या बोलेंगे बिटा वेडि गुड यानिकी बच्चों में क्या बोलेंगे कि जरूरी नहीं है कि जो भी एक्वेशन विमी रूप से सकते हो उसको हम लोग फिजिक्स में यूस कर रहे हो वह भौ बहुत थ्यान सुना बच्चों हाँ सारे पारी हूं बटा फिजिक्स में जितनी भी एक्वेशन से वह भौ वह वह में रूप से सकत्य होंगी फिर से सुना फिर से सुना जितनी हैं जितने भी भौथ में जितनी भी और रूप से सत्य होंगी हुँगी तुम चाहेँ फिजिक्स में किसी भी टूइशन को देख जाओगे तो बिटा वो विम्य रूप से सत्य होगी पर बच्चों ये जरूरी नहीं है ये जरूरी नहीं है कि यदी कोई कोईशन यदी कोई समी करन्ड विम्य रूपसे सत्य घट तो वो भातकी में भी सत्य हो भवातकी में Scott कि लेशन के अनुपरियों के बच्चो इससे आपको बिटा इससे आपको एक क्वे हैन तो मिलना ही मिलना है इंया потреб Okay style of dimensional formula इससे बच्चों आपको एक क्वेश्चन तो मिलना ही मिलना है अच्बच्चों हां विदक मैंने बहुत करते हो कि मैं प्लीज योट्योप पर पढ़ाओ मैं प्लीज अच्छा पढ़ादो आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो पर क्लास के पर देखना नहीं चाहता है जब तक तुम खुद से पैन नहीं उठाओगे मैं यहाँ पर जो क्वेस्टेंज कर रही हूं जो यहाँ पर टॉपिक पढ़ाने वाली हूं अगर तुम बटा खुद वह अपनी जहें कॉपी पर नहीं करोगे बिटा जी मैं पढ़ा लूँ मैं क् पढ़ोगे बिटा सच बता रही हूं मैं नहीं पढ़ाओंगे इस बात को बहुत ही ध्यान से सुन लो अगर तुम सच में चाहते हो क्या योट्योब पर अच्छा पढ़ाए मैं योट्योब पर भी हमें अच्छा नॉलेज मिले अच्छा कॉंटेंट मिले तो इसके लिए बिटा पिले तो तुम्हें क्या कोना होगा सेल्फ क्लियर होना पड़ेगा तुम्हें बिटा जी भरोसा रखना होगा खुद पर तुम्हें भरोसा रखना होगा मुझ पर और तुम्हें बिटा जी मेहनत करने के लिए खुद तयार रहना पड़ेगा तो अगर एक बार बच्चे खुद से कॉप्य और पेन पे लिखने के लिए तयार है जो मैं कराने वाली हूं जल्दी बताओ कि रुद्धा फट से बिलकुल जल्दी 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 फड़ा फट से बता थ्री टू बजा कर देंगे एस साट कर देंग बत्चो और ऊकीन मानों कि जो वे दाइमेंशनल फॉर्मला के जो अनुपरियोग है एप्लिकेशन से बीटा यह मालू मैंने आपको तीन अप्लिकेशन कराए हैं विमियस तमांगता वेरी बहुत यह पक्का प्रॉमिस डन डन पक्का प्रॉमिस वेरी नाइस बहुत यह बहुत यह बहुत यह बिल्कुछ चलो शुरू करते हैं शुरू करते हैं इसी के साथ बच्चो इसके पहले की जो क्लास से अगर नहीं देखी है तो देख लेना बच्चो मैंने वहां पर आपको विमियस समांगता सिधान्त समझाया था बिटा विमियस समांगता सिधान्त क्या था बिटा विमियस समांगता सिधा यह था कि अगर हमारे पास कोई समी करण है तो एलचस की विमा यानि की लफ्ट हैंड साइड पर जितने भी पद होंगे उनकी विमा और राइट हैंड साइड पर जितने भी पद होंगे उनकी विमा क्या होगी आपस वे बराबर होगी यह बात हमने देख ली थी हमने यह भी देख लिया था कि जितने भी पद होते हैं समान विमाओं वाले पदों का ही योग बच्चों क्या है संभव है समान विमाओं वाले पदों का योग बच्चों क्या है संभव है बिल्कुल यह बच्चों आमने पढ़ लिया था वेरी गुड यानि कि किसी भी समय करण की शुध अचान पर था जिस्ते बच्चों हम लोगों भी बडाबर यू प्लस 80 एस बडाबर यू ती प्लस हाफ 80 वी स्क्वाइर बडाबर जोए स्कुरार प्लस तू एस तो यह हमने तीनों को कुंस कूल है फिर आगे बढ़ए जल्दी बताँ वाँ कि नवी जल्दी जल्दी जल्दे बसंग पैरी को कुर दिया था को पिल्कुल था दौत आग्या था सकट हला रहुं है क्वेरी गुड्स बहुत यच्छ엽 अब बच्छो यहां से अम लोग देखने वाले हैं सेकेंड अप्लिकेशन बहुत ध्यास को देखना दूसरा application है बच्चों दूसरा application है heading लगा के लिखो कि विभिन भौतिक राशियों के मध्य विभिन भौतिक राशियों के मध्य विमिय रूप से संबंध स्थापित करना विमिय रूप से संबंध स्थापित करना यानि कि दो हम क्या करेंगे बटा इनिадно इन यह सूत्र थे इनिका ही स्तमाल करके अलग चौतिक राशियों के मध्य विभिन क्या करने वाले हैं संबंध इस्थापत करने वाले वंगुषों मैं शौटकट कहूं तो विटा हम क्या करने वाले हैँ बच्चों हम यहां पर खुद फार्मूला बनाने वाले हैं तो गाइस साथ कर देए सब पैन और कॉपी लेके बैठे होना क्योंकि सबको बच्चों लिखना पड़ेगा सबको सॉल्फ करना पड़ेगा अगर सब मिलके सॉल्फ करेंगे तो ही आपको समझ में आएगा शुरू कर दो जल्दी बताओ पक्का जल्दी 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 बताओ जल्दी से जल्दी बच्चों फड़ा फट से question लिखो ये बच्चों हमारे लिए question है क्योंकि बच्चों जो ये सिधान थे इसको हम question सही समझ सकते हैं मैंने बोला भी था कि बच्चों जो ये हम लोग यहाँ पर आज पढ़ने वाले ह उसमें कोई थ्योरी नहीं है वो सिर्फ और बच्चों नुमेरिकल सी है वेड़ी गूर बच्चों बहुत यह चलो तो बच्चों क्वेस्चन लिखो कि यदी ऐसे लिखो उर्जा जरव्यमान तथा वेग पर निर्भर करती है इनके मध्य इनके मध्य विम्य सूत्र की सहायता से संबंद स्थापित करो बेटा अब मैं जो बताऊंगी बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो हमारा क्वेस्चिन क्या है बच्चों क्वेस्चिन यह है हाँ बिल्कुल वेरी नाइस वेरी नाइस हैंसम क्या है मैं माम स्वेक्साइटेड वेरी गुड वेरी नाइस लगाने वाले वेटा किसके बारें मूल रहा है जो जागे बारें बोल रहा है कि उर्जा क्या है अनुक्रमान पाथिया पर तो लिखेंगे यहां पर दर्शाoped जिए यहां यहां फिर नेयुक्त देखना जो उर्जा वह क्या कर रही है इतना हमें प्रश्ट मेंदिया हुआ है अब बच्चों असल में यहाँ पर क्या फॉर्मूला बनेगा यह हमें खुद निकाल कि लाना है प्रीति मौर्या बिल्कु सही का आपने प्रीति ने पहचान भी लिया जोती ने पहचान लिया कि मैम यह तो यह बराबर लां लेजिए स्क्वाइर बने वाला है ड हम यहाँ पर फॉर्मूला नहीं लिखेंगे खुंद फॉर्मूला बनाएंगे और देखेंगे कि क्या सच में यह ने यह निरभर ती सबंसां है जब जब अनुक्रमान पाती चिन हटा है तब तब एक नियतांक आया है बच्चो जब जब अनुक्रमान पाती चिन हटा है एक नियतांक बच्चो के क्या है एक नियतांक है और हम यह मान के चल रहे हैं कि जो के है बेटा उसकी वैल्यू क्या है वन है इस नियतांक की बेटा यहां से हम यह माल लेते हैं कि भाई M की पावर कुछ होगी वी की पावर कुछ होगी अब यह पावर क्या है यह हमें निकालना है है इसको वापस से लिखर ही हो अब आपको इतनी बास समझ में आ गई है यहां बचो ध्यान देना हम लोग यह को पावर क्या है एक से और वाई बद्चों क्या है पावर्स हमें नहीं पावर्सוח 다 की है फिर एम वी क्यूब है यह म्वड़ि की पावर 6 यह मर्बसक्वर है अगया सक्वाकब्स हमानी पता इस फ॥द्ट है यहां से हम यह कि यार क्या कर रहे हो तुम लोग लड़की रहो हैं आपस में क्यूं लड़ लड़ रहो यह करने आयो है चलोड़ा पर लोट टॉपक्ट पर आओ यहां पर हां यहां पर हम इस्तमाल करेंगे बहुत ध्यान देना बच्चो यहीं तुम्हारा सीक्रेट है यहीं इसक्यों को सॉवर्फ करने का तरीका है रहे बोलो येस और नो जल्दी बताओं येस और नो लचैस की विमा रे। इसकी विमा बराबर होगी होगी की नहीं होगी तो अब हमारा काम क्या है कि हम इन सभी की पहलत क्या लिखेंगे बिटा विमिय सूत्र लिखेंगे बच्चो जल्दी से कॉमेंट करो एका विमिय सूत्र क्या है और वी का विमिय सूत्र क्या है और सभी विमिय सूत्र M, L, T के पदों में होने चाहिए मैंने आपको कभसे बोल के रखा है अगर विमिय सूत्र नहीं आते हैं तो विटा जी ये पूरा चाप्टर वाने ले बेकार है जल्दी जल्दी कॉमेंट करो फड़ा फड़ से मैं यहाँ भी लिख रही हूं और मैच करना कि क्या तुमने सही लिखा है बिटा, E की विमा होती है M, L की पावर 2, T की पावर माइनस का टू उर्जा और कुछ नहीं जिसको नहीं पता है मैं फिर बता देरें बिटा, उर्जा और कुछ नहीं बलकि बिटा, क्या है, कार है कारी बराबर होता है बल, गुड़े, विस्थापन बच्चो बल की विमा तो हमें बहुत बार यूस किया है, तो याद हो गई है M, L, T की पावर माइनस का टू बिटा, विस्थापन कुछ नहीं लंबाई है, तुम क्या लिखेंगे M, L की पावर 2, T की पावर माइनस का टू हाना, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, वेरी नाइस, बहुत ही अच्छे शाबाज, यार अगर ऐसे बच्च अगर होंगे न, तो क्लास में मेरा ही पढ़ाने मल लगेगा तुम्हारे पढ़ने मल लगेगा बस ऐसे यार आंसर करों तुम्हारा आंसर बच्चो बहुत मैटर करता है मेरी एनरजी के लिए बच्चो म, ध्याद देना बच्चो द्रभमान की बिटा विमा क्या होगी बिटा द्रभमान की विमा ऑविसली M होगी, L की पावर 0, T की पार 0 होगी वेरी नाईस बहुत ही अच्छे यहां पराजो बच्छों अब बेटा ये क्या है बच्छों वी क्या है बच्छों वी क्या होती है वींते कीगी माइनस कवन होती है यानि कि एम की पावर जीरो हो जाएगा यहां तक किलियर है सबको हाँ वेरी गुड यहां तक सबको किलियर जल्दी बताओ अगर यहां तक किलियर है तो बच्छों हम पहुचने वाले हैं लास्ट स्टेप पे हाँ और उसके बाद तुम्हारे लिए एक चैलेंज होगा बटरफ्ला करीं सब्सक्राइब और रूची राडूत क्या राउत है स्टूरी फॉर लेट क्वाणाँ खाकर आएँ यहां तक किलियर है यहां तक किलियर है वेरी गुड आज ओ क्या करेंगे इस टवाली एक्वेशन में एसको मालो लेट वन एक्वेशन विपोटट करो चाविडूथ फुट करेंगे छीक है हां बच्चों सारी अरे सारी बिटा वैल्यूस पुट करेंगे आजो गर्वेल्यूस फुट करो तो ई क्या था पीडा एक वैल्यूस थी M, white से लिख दूँ, दिख रहा है न, M, L की power 2, P की power minus 2, ठीक है, बच्चों, इधारे बच्चों क्या था, इधार था हमारे पास M, बच्चों M की विमा क्या है, तो ये है M की power, sorry, M, L की power 0, बेटा, बहुर ध्यान से अपनी copy लिखना गलत हो जाएगा, power तुम as it is x लगा दोगे, बच्चों बहुत ध्यान सुनना, यही last step, अगर यह आ गया तो तुम लोग कर लोगे, जल्दी इसे, very nice, बहुत ही अच्छे, बच्चों बगल में क्या लिखा है, V, बच्चों बगल में क्या लिखा है, V, बच्चों की विमा क्या है, तो ये है, M क T की पावर 0, L, T की पावर माइनस का 1 और पावर में क्या था, Y था, क्या सब ने अपनी कॉपी पितना लिख लिया है, बच्चों फिर बोल रही हो, कॉपी पे नहीं लिखो कि कुछ समझ नहीं आएगा, मैं यहाँ पर बोर्ड में कितनी बार लिख लूँ बेटा, जब तक तुम एक बार कॉपी पे नहीं लिखो कि बेटा नहीं आएगा, जल्दी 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 लिख लिया, यहाँ तक लिख लिया, हमने क्या करा बच्चा, हमने जो है, यह बरावर देखो जितने भी हमारे पास वेल्योस थी, जितनी भौतिक राश्या थी, हमने बेटा सब ही के भौतिक विमी सूत्र लिख लिए, उर्जा के विमी सूत्र क्या था, M L की पावर 2, T की पावर माइनस का 2, बच्चों, M क्या था द्रवमान की विमा क्या होती है, M L की पावर 0, T की पावर 0, बच्चों, हमारे पास वेक की विमा क्या है, M की पावर 0, L T की पावर माइन फिर हमने क्या करा इस एक्वेशन में जो यह एक्वेशन थी पीटा एजटेज हमने वैल्यों रख दी ऊपर पावर में एक्स लिखा हुआ है इधर वाई जो पावर में था विटा उसको एजटेज रखा वेडी गूड हाँ अब बच्चों बहुत ध्यान देना बहुत ध्या होगा घातों का अपस में मल्टिप्लाई होता है तो क्या हो जाएगा दो दूनी चार्ट की पावर फोर बन जाएगा उसी प्रकार से हम क्या करें बच्चों इन ब्रैकेट्स को खोलने वाले बच्चों पावर का अंदर मल्टिप्लाई करेंगे तो बच्चों क्या बन ती की पावर 0 ही आ जाएगा इधर बच्चों म की पावर 0 एल की पावर y टी की पावर माइनस कवाई क्या सबने यह सब लिख लिए वेडी गूड शबने मल्टिप्लाइक करके लिख लिया जल्दी अविनाश कहा रहा है इतना समझाना जरूरी नहीं है 11 में आ गए है मैं अविनाश आपने बिल्कुल सही कहा पर फिर भी अभी ऐसे क्लास में कुछ बच्चे हैं कुछ नहीं मुझे लग रहा कि बहुत सारे बच्चे होंगे जिनको अगर मैं डिरेक्ट अकर एक स्टेप भी बच्चों कि तुम्हें कुछ नहीं आता तो मैं बिल्कुल छोटे बच्चों करीके एक स्टब समझा रही हूं तो इस बात को पॉस्टिवली लो और बच्चों मेरे साथ प्लीज सॉल्व करो वेरी गुड बच्चों ध्यान देना बहुत ध्यान बच्चों दीजिएगा अ बच्चों बच्चों बताओ यहां तक पहुंच गए तो यहीं लास्ट इस्टेप हो यह बस हमारा आनसर आने वाला है वाला है बच्चों जल्दी इसके बाद बिटा मैं आपको एक चैलेंजर कुश्चन दूंगी जल्दी बताओ यहां तक आ गया यहां तक आ गया पर यहां तक का गया पावर होगी वही पावर होगी जो विब्हुत होगी वही विमा ये होगी तो क्या मैं कह सकती हूँ कि M M की जो पावर है वो समान होगी बच्चों यहाँ पर पावर वन है तो भातों की तुलना करने पर क्योंकि विमिय समांगता से धांत ने हमें ये कहा था कि LHS की विमा आरचिस की विमा बरावर होती है बच्चों बरावर होगी तो हम क्या करें घातों की तुलना कर देंगे M की पावर X है M की पावर 1 है X बरावर क्या आ गया 1 आ गया बच्चों देखो L की पावर Y है L की पावर 2 है बच्चों क्या लिखेंगे Y बरावर 2 लिख देंगे बच्चों T की पावर माइनस का 2 है T की यानि कि हमें क्या मिल गई है बच्चो इतनी जो हमारी मेहनत थी वह सफल हो चुकी है एक्स बराबर वन वाई बराबर दो यही तो निकालना था मेरी ज्यान यहीं तो निकालना था निकाल लिया solve question is solved question is solved x बराबर 1 y बराबर 2 हमने निकाल लिया है अब हम लोग क्या करेंगे simple equation number 1 में value put कर देंगे equation number 1 क्या थी क्या थी क्या थी क्या थी लिखने का मतलब नहीं है वाई बराबर 2 था बच्चों लिख दो वाई बराबर 2 वी स्कॉयर और बच्चों यहां पर जो हम वेग लेते हैं वह कौन सा वेग लेते हैं प्रकाश की चाल लेते हैं यानि किसी से दर्शाते हैं और यह आइंस्टीन की फेमस एक्वेशन आ गई यह बराबर mc स्कॉयर जो कहती है जिसने बच्चों दुनिया का दुनिया को देखने का जो है न नजरिया ही बदल दिया सब कह रहे थे कि द्रवेमान नहीं बदलता है पर बच्चों यह एक्वेशन कहती है कि अगर कोई अगर कोई पार्टकाल लाइट की स्पीड से चलेगा लाइट की स्पीड से ड्रावल कर रहा हगा तो बड़ा होता जाएगा उसका मास बढ़ रहा होगा यह है Einstein की famous equation and Einstein की famous equation eosse equitable in multiple guys you guys यह best आंगे कर लिया है तो बच्चों सेकेंड क्वेसिटन आपको you very nice very nice just did not comment क्यों कुणे आ रहे हैं कि publi दे नहीं कर रहे हो कि a very good जित्नों को समझ में आ गया है जितनों का आंसर यह आ गया है जल्दी से एक फ़र थम्सप करो बच्चों इसके बाद मैं आपको यहां पर एक छोटा सा क्वेश्चन लिख रहे हूं जल्दी फड़ा-फड़ से थम्सप करो यह क्वेश्चन तुम्हारी लिए चैलेंज है जल्दी बताओ जल्दी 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 बस्तों इसमें से आपने एक क्वेश्चन मिलना ही मिलना है अब आपको पिछला क्वेश्चन सच में समझ में आया है या नहीं आया है यह बात पर करेगा कि आपको क्वेस्ट बीटा समझ में आ गया है व्यरी गूट बहुत यंचे बहुत ध्यांस देखना क्या पर प्रशन बोल रहा है मज़ा आगया मज़ा आगया सवाद आगया अरे पूरा आगया वेड़ी नाइस बच्चो यही तो चाहिए यार यही चाहिए मैंना सफल होगी मैंना चिलाना सफल हो गया बाई बरविमान और तवरण पर निर्भर करता है किस पर निरभर कर रहा है जल्दी फड़ा फिट से साथ मेंकरना ऑस तम्हारे लिए चैलेंजonge यह ये question हमें बच्चो 728 हुआ है 731 तक solve कर लेना है बच्चो आपको मेरे साथ करना है जल्दी से फड़ा फड़ से बच्चो यह तुमारे लिए चैलेंज है बच्चो तभी मज़ा आएगा आप यह सोचो कि मैम हमारे सामने हैं हम लोग एक लासरूम में बैठा हुआ है है ना आ सब्सक्राइब की पावर एक सब्सक्राइब की पावर एक सब्सक्राइब की पावर एक सब्सक्राइब क्या है हमें एक्स और वाई की वेल्यू निकालनी है बच्चो अनुक्रमान पाती चिन हटेगा नियतांक आ जाएगा बच्चो यह अपने को पता है बच्चो क्या है लिम्त को ब्यंद आइक्स अबरर लुपील हे आपर i7 यह हमारी फौन अपर सकती है तो इतना ठीक से समझायाना कि मुझे लगता है कि पूरे इंटरनेट बिना किसी ने इतने अच्छे से नहीं समझाया होगा यह मैं guarantee के साथ बोल सकती हूँ guarantee देघरे हो कि किसी ने इतने अच्छ नहीं समझाया होगा समझ रहे हो very good बहुत यह पड़ापर चाहओ बहुत यह आगे भढ़ेंगे बच्चों फड़ापर चाहओ F बराबर क्या है बच्चो M की पावर X बच्चो A की पावर Y यही अपने बच्चो क्या निकालना है X और Y की values निकालनी है यहां बच्चो अम लोग क्या करेंगी इसके बाद हमारा target होता है सभी के विमिय सूत्र लिखना बच्चो सभी के विमिय सूत्र लिखना बच्चा F का बेटा दी विमिय सूत्र क्या होता है बेटा F का विमिय सूत्र होता है M, L, T की पावर माइनस का 2 बच्चो द्रवेमान का विमिय सूत्र क्या होता है ये होता है M, L की पावर 0, T की पावर 0 बच्चों तौरण का विम्य सूत्र प्या होता है यह होता है अलटी की पावर माइनस कग याद था जलदी बता उ बच्चों क्या यह आपको याद था वेरी गुड मैं हम आप तो समझाते ही ऐसा हो कि गधे को भी समझ में आ जाए जिसको समझ नहीं आया तो तुम समझ जाना कि तुम क्या हो ठीक है दो मैं नहीं बोल रहे हैं आदो यहां पर बच्चों यह अपने आप से मत बोलो हम question को solve करके आएंगे ध्यास बचो देखो हमने क्या करा बेटा सभी के विम्य सूत्र लिख लिए हैं अब क्या करें बच्चो हमारा target है किन सभी विम्य सूत्रों को इस equation में put करना as it is बच्चो f बच्चों क्या हो जाएगा ml t की power minus का 2 बच्चो आर यह क्या है, एक अविमी सूत्र रखो, ल, ट की पावर माइनस के, चाहो तो यहाँ पर M को भी निकलियूट कर दो, बच्चो M क्या होगा, M हो जाएगा, M की पावर 0, इसकी पावर Y, बच्चो अंदर मल्टिप्लाई कर लो, जल्दी से, जल्दी करो, क्लास 11 पने आंगे हो, जलड़ी करो बटल थी कीकि मेरे साथ मैंकि सबनेहेंत कर लिया है किया सभी नहीं कर लिया है मेरे साथ होना आप लोग जलडी जलुँदी कोई पीछे तुनी चल रहा है मेरे ओमजो मेरे से आगे रो मुझे बहुत खुशी होगी, बहुत ही अच्छे, very good, very nice, बहुत ही अच्छे, अब हम लोग क्या करेंगे, बच्चो, जरा ध्यांस देखो, यहाँ बच्चो, सबको जोड जार दो, है ना, थोरा से भीड कम कर दो, भीड को हम लोग कम करेंगे, m की पावर x ह विप्टा M की पावर 0 है M की पावर x बन जाएगा L की पावर 0 L की पावर नेleod कि पावर japanese की पावर 0 10 की पावर – 2y बीड़ा क्या रव हो जाएगा ट की पावर – 2y हो जाएगा बच्छो अब हम लोग लिखेंगे इस समिक्रन को M L T की पावर माइनस का 2 बच्चो इधर क्या है ये है M की पावर X बच्चो L की पावर Y बच्चो T की पावर माइनस का 2Y क्या करेंगे विमिय समांगता से धांद के अनुसार घातों की तुलना कर देंगे हमने क्या बोला था LHS की विमा RHS की विमा बराबर होगी बराबर होगी फड़ा फड़ से देखो बच्चो एकस बराबर बिटा जी क्या हो जाएगा एकस बराबर वन हो जाएगा बिटा वाई बराबर क्या हो जाएगा वाई बराबर वन हो जाएगा ती की पिटा घार के तु हुए एक साबाबर वन वाय बराबर वन आच अपने सब्सेटीक है है रीस, अट हर बहुत ही अच्छे अब हमें क्या करेंगे इस वाली इक्योशन में व्यू कोट करें गे एकुशन City क है नुम्हां गाथ है बहुत ही अच्छे पिटा एफ बलाबर क्या था एफ बलाबर एम की पावर एकस एक पावर वाई था बच्चो एम की पावर क्या रखा वन रखा बच्चो वना जाएगा एक पिटा पावर वन रखो वना जाएगा और ये तो हम बच्पन से वढ़ते आ रहे हैं न्यूटन का साथ दूसरा नियमनूटन का दूसरा नियम बच्चो यही तो है फ 5 बच्पन से पता था कुशी होगई और एक टीचर को हमेशा यह चाहिए होता है कि उसका जो स्टुडेंट है वो हमेशा उससे एक कदम आगे रहे हैं तब भी शायद है कि मैं एक अच्छी टीचर हूं अगर मेरी क्लास में ऐसे बच्चे जो मेरे से आगे हैं मैं बहुत तारीफ करती हूं कि मेरे पास वह बच्चा है मेरी क्लास में वह बच्चा है कि क्वेश्चन फेको आंसर सामने से आता है और आएं बच्चो सो सो प्राउड ऑफ यू बस ऐसे नाम रोशन करते हो यार मेरा बच्चो रियली वरी लव यू बहुत ही अच्छे बहु हड़ाद होगे बच्चो लास समलों वेरी गुड बिटा लास वच यहां प्रहनलों देखने वाले एप्लिकेशन सबस्वाबाटि majesty हम लोगों ने as a आरे भाईया बोल दे यार च्ज quando क्षठती म् क्षठती पढ़े थे कि नहीं पढ़े थे कि पढ़े थेता इसके लिए लुग लास्ट कॲेसिंगी मिटां लास्ट अप्लिकेशन समझ रहे हैं क्योंकि है में संग्स नया टॉपेक्र दोई वेरी गुर्ट आए यह सचोघी करने हैं हम लोग किया करने वाले हैं विद्यूत्र के सहायता से एक पध्धती को दूसरी पध्धती में चेंज करने वाले हैं यहां बच्छों लिखेंगे थर्ड क्या है थर्ड है एक पध्धती के मात्रकों को दूसरी पध्धती के के मात्रकों में परिवर्तित करना में परिवर्तित करना ठीक है बच्छों इसके लिए एक फॉर्मला वतारी हो डिरेक्ट फॉर्मला वतारी हो उस फॉर्मले को आपने याद रखना है क्या यह तुनों पहले से आंसर क्यों दे देते हो दस की पावर साथ मुझे पता है तुम्हें बहुत पता है बहुत एडवांस हो तुम लों भया तुमस मैं पता है इतना पता है एक जूल बड़ाबर 10 की पावर 7 अर्ग बिल्कुल सही का और इसको निकालना तो सीख लो सच में फट्ट से आंदर बता देते हो तुम लोग हैं मत जड़ा सा सबर नहीं है एक कुछ सबर नहीं तुमारे अंदर गटेते आरे बताओ इस स्कूल में तुम लोग ऐसी जवाब देते हो जांदर आ सबंदर आहारता है तो Osie मैं और इसकोल में है समझ रो इस बात को बच्चों वो जो कॉंफिडेंस है ना बिटा वो कॉंफिडेंस ना जिन्दगी में तुम्हें बहुत आगे बढ़ाएगा समझ रो वेडी गुड बहुत यह बस ऐसे करना है ऐसे ही करना है चलो आजो चलो अब बच्चों यहां पर लिखवाने वाली अब टू बराबर एन वन एम बटे एम टू की पावर ए ठीके बच्चों बहुत ध्यांत देखना बच्चों एम वन बटे एम टू की पावर ए ओमाई गॉट हाई पैर मोच आ गई किसी निगाली दिये में को एक किसी कौन बोल रहा है उल्टा सिधा भाई मत बोलो यार पै कि अच्छों देखो ऑग जान देखो यारा आप कुछ उल्टा सिधा मत बोलना है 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 मेरी बात कर बुरा लगा ओत यार सौरि यार है ऐसे बिलकुल आ जो बहुत जितों ध्यांस देखना बहुत ध्यांस देखिएगा N2 बराबर N1 N2 बराबर N1 M1 बटे M2 की पावर A L1 बटे L2 की पावर B T1 बटे T2 की पावर C ठीक है बहुत ध्यांस बचो देखना यहां पर बेटा यहां पर बचो N2 क्या है एंटू बहुत हुआ है और यहां पर दिया हुआ है यहां पर दिया हुआ कर यहां पर यह रख बहुत अच्छो और अर्ग कौन सी पध्धती के मात्रक है जल्दी बताओ जूल कौन सी पध्धती के मात्रक है और बिटा अर्ग कौन सी पध्धती के मात्रक है यही बता दो जल्दी फड़ा फट चरफ करते हैं फिर क्लास्पेंट करेंगे भया जल्दी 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 जूल कौन सी पध्धति के मात्रक है और बेटा जी हमारा अर्ग कौन सी पध्धति के मात्रक है एक मैं हिंट दे रही हूँ एक MKS और एक CGS है एक MKS और एक CGS है जूल MKS है और अर्ग क्या है CGS है कि हां हां है कि मैं किसे सीजियस जूल में किसे और अलगा सीजियस है शौर हो वेरी गुड बिलकुल सही का बच्छों बिलकुल सही का तो जूल बेटा देखो बच्छों बहुत ध्यांत देखना देखो एक चीज दोनों cavin N jeśli क्या है जो जूलय है वह किसका मात्रक है उर्जा का मात्रक भी है और कारी का मात्रक भी वेरी गओ बैस्यों जूल ओ 깜़ चीज और कारी का मात्रक भी है ऑबिस्लिएँ तो यहां पर बच्छों पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि कौन सा मात्रक जो है किस पधती का है बच्चो दूसरा आपको ये पता होना चाहिए कि वो किस भौतिक राशी का मात्रक है अगर आपको भौतिक राशी पता होगी बेटा तब ही आप क्या पता पाओगे तब ही तो बच्चो उसका जो है विमिय सूत्र लिख पाओगे फड रखाफा बढ़ीका बबाएं चलो आजो आजो तो जैसा कि आप लोगों ने बोला कि मैं जूल हमारा एंडा है और जो हमारा अर्च योन् 2 प्रग और फर्क क्या है तो एक सेट रूखना पन्ने जोड़ने पड़ेंगे हमाले पन्ने खतम हो गया तुम लोग ना दिसम से इतना लिखवाया है ना इतना लिखवाया कि बच्छों में पन्ने खतम हो गया कि चल वाजा बच्छों MKS और CGS पध्धती में फर्क क्या होता है बटा आपको यह पता होना चाहिए कि MKS MKS और CGS पध्धती में फर्क क्या होता है बच्छों MKS और CGS पध्धती में फर्क यह होता है कि MKS पध्धती में MKS पध्धती में बच्छों लंबाई कमात्रक मीटर होगा लंबाई कमात्रक मीटर होता है बच्छों क्या होगा द्रवमान का मात्रख किलोग्राम होता है समय का मात्रख सेकेंड होता है यहां पर वच्छों सीजीश पध्धती में क्या होता है सब्सक् tweeting में लंबाय का मात्रक सेंटी मीटर बच्टो द्रवमान का मात्रक reverb होता है और समय का मात्रक सेकेंड होता है वेडे गुड वेडिगुड अब बच्टो क्या करना है हमें इस सब फॉर्मूले में value को पुठ करना है वेल्यो को पूट करना है पर बच्चों इसके पहले बात ध्यान रखना इसके पहले एक बात ध्यान रखना बटा एक यहां पर ध्यान देखो हमने उर्जा का विमीए सोत क्या लिखा आँ देखना बच्चो देखो डर्पमान किलो ग्राम और हमारा समय सेंट्र सेंटी मीतर बच्णेंट में स सेंटी में शेंट दां से सेंट्र रही होता है इस तॉल्दा करेंगे बच्चोई यहां पर इस से इसकी तुलना करेंगे बच्चोई बद्धती बड़ाबर निकलेगा प्राबर बन निकलेगा बहुत ध्यान सुपना a बराबर 1, बीटा b बराबर क्या है? बीटा b बराबर 2 और c बराबर माइनस करतो, क्योंकि हमारे फॉर्मिले में power a power b power c है, अब a, b, c की value हम कैसे निकालेंगे? एक खांवर 0 कैसे हो जाएगा है के डिखो न एक पॉर्वर 1 है यह चो ऑप बट्याँ पुट कर रही हूं पहले फ लेखूंगे बीटा फॉर्मुला है n2 बराबर n1 m1 बटे m2 की पावर a l1 बटे l2 की पावर b और t1 बटे t2 की पावर c अब बच्चों बहुत ध्यान देना यहां बेटा वेल्यू पुट करने वाले हैं तो यहां लेख लो n2 और n1 ठीक है अब बच्चों देखों हमारा उप पर एमड़न एमट्चेश continues as that सबस्के क्रेंद वाख नगा लगा अगता के यहां तक किलियर हो गया है कि अर्ए यहां तक लिखेफों यहां तक सब्सक्राइख निए मैंनलौ इसाई लिखेफों इतना अगर्धी लगे करना फिर यहां से हम लोग वैल्यूस को पूट करना शुरू कर देंगे यहां से हम लोग वैल्यूस को पूट करना शुरू कर देंगे ऊपर अच्छा तुम लोग यहां पर लिख भूल जाओगे लिख लो यहां पर लिख लो यहां पर एक स्कति यां चोटी सी छोटी सी चोटी सी मिस्टेक हो गई है छोटी सी चोटी सी मिस्टेक हो alternative गए यह बच्चों क्या है अपना मेटर और यह कीलो ग्राम में है और बच्चों हमारा सी जियस पधिती में जवर्मान ग्राम में बच्चों समय क्या है समय तो सेकेंड में ही है समय सेकेंड में ही है पावर सी यहां तक लिख लिया यहां तक लिख लिया यहां तक लिख लिया अगर इतना लिख लिया है तो हो जाएगा बहुत अच्छे अब हमें इतना पता है कि लंबाई क्या होती है में मीटर होती है और जो है सेंटीमीटर तो एक मीटा ध्याद बच्छो देखना तो हम अब दोको नीचे सेंटीमीटर तो हम क्या लखेंगे यहाँ पर बच्छो अब हम क्या करेंगे एक्जाक्ली मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करेंगे किलोग्राम को ग्राम में चेंज करेंगे और सेकेंड तो एस इस वही रहेगा अब बच्छो बहुत ही ध्यान देनी कि आप शकता है बस क्वेश्चन सौल भी होने वाला है एक सेकेंड एक सेकेंड तो बच्छो इसका कोई रोल भी नहीं है इसको हम कैंसल भी कर सकते हैं इसका कोई रोल नहीं है तो बच्छो इसको हम कैंसल भी कर सकते हैं यहां तक सब ने लिख लिया अगर यहां तक लिख लिया है तो बच्छो हम लोग एंड पोजिशन पर आ ग कर gev दलती मत करो को 1 मीटर बत्चों क्या है सौर सेंटी मीटर बड़ाबर है ठीक है फिर बठों क्या है हमारा बटा जी क्या होगा फिर बेटा अपना आ जाए गा किलोग्राम ठीक है उसकी बाद तो आपना आ and one hundred कि power क्या है बच्चो power a बराबर क्या था a बराबर था one बच्चो बच्चो अपना 1000 पावर b बच्चो बी की वैल्यू थी 2 ध्यांस बच्चो देखो इसको अम्हें क्या लिख सकते हैं इसको सकते हैं 10 की पवरटू इसको लिख सकते हैं 10 की Pau episod 3 और बैफ है एक सबर्ण केंट हां एक आप साथ है आप भी पहला है जोटी सैके टिटकेटा वाजर राटकर सकते हैं यही होता है टाइम से ना सोने का नतीजा बिलकुल सही कर लिए चोटी सी मिस्टेक हुई है मैं भी क्या कर देओं वाद यहां पर क्या आ जाएगा पीटा जी अपना यह किलो ग्राम है यह बच्छों मेटर यह सेंटीमेटर एक किलो की पावर 2 यहां तो यहां क्या होगा टैन की पावर 3 x 10 की पावर 4 10 की से ऑसर जाएगा यानी कि एक जूल बराबर होता है दससी साथ घाट साथ अर्ग बच्चों रियले सॉरी हाँ बिलकुल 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 वेरी गुड बिल्कुल अब आ गया यहां बिल्कुल स्वार्व कर ने पर यह पर दोटी मिस्टेक होई थी आप दो भता हिए क्या है द्रवेमान है वहाँ होगा केजी होगा बच्शों नीचे क्या 인ग उतना ह возмож मीटर होगी और सलब महीं होगी सेंटीमीटर है सेकेंड सेकेंध मिजgression पता है एक ईलोगि क्राम ही सेंटीमिटर की बरावर होता नहीं संतिंटिमेडर संसेंटिमेडर कट गया ग्राम से ग्राम कट गया सेकेंड बचको सेकेंड एह तो कट ही जाएगा बच्छो क्яла हो जाएगा 1000 का मटट इस holds in तो यहां पर क्या पर आ घॉट बैर होन आ गया प्रन कर टू है तो यहांट की पावर 2 बच्च्छो दस की घाद दो लिख सकते हैं 100 को बाहर दो लिखा हुआ है क्या होगा इनका आपस से मल्टिप्लाई हो जाएगा 10 की पावर 4 आ जाएगा ये विच्छो टैन की पावर 3 बच्छो आ जाएगा 10 की पावर 7 क्लियर हो गया ओके बिलकुल बच्छो एंटू क्या है ध्यान सुना बच्छो यह हमारा वो है जो में वैल्यू निकालनी थी जो वैल्यू हमें निकालनी थी क्या निकालना था हमें एक जूल को निकालना था बच्छो एंटू क्या है एक जूल है बच्छो एंट वन क्या है व थोनों की वेल्यू क्या है दोनों की वेल्यू क्या है 1 कि वेल्यू क्या है 1 कि have a सब्सक्राइब और यक बाग्ली अब आप बोलो तो हम आपका टैस्ट ले सकते हैं आपको बताना है कॉमेंट करके आपको यह वताना है कि टेस्ट लेना है और concept पढ़ाना है यह आपके उपर है आप जो बता दोगे हम वही कर देंगे अगर बोलोगे concept पढ़ाओ तो बेटा जी हम लोग जो है next concept पढ़ लेंगे अगर आप बोलोगे हाँ आप बोलोगे बेटा जी तो हम लोग test ले लेंगे आप जो भी comment करेंगे हाँ आप बेटा जो भी comment करेंगे मेंटी करा दूंगी जो तुम वो लोग वो कर लोंगे वो हम लोग यहां पर कर लेंगे और बच्चो पहले यह सब को समझ में आगया आज की क्लास बच्चो आपने खुद देखा होगा कि बहुत इंपॉर्टेंट थी मैं आपको फिर बताया है कि आज कितनी इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बहुत हुआ है इसलिए लिखवाया था कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आगे बास समझ में चलो तो बच्चो अब मैं तुमसे मिलूगी कब मिलूँगी फ्राइड़ कू मिलेंग शाम के 7 बज़े मिलुगी क्या पढ़ाओं कि वह इस बहुत अच्छे मज़ा मज़ा आ गया कॉमेंट करना और ठक गई हूं मैं जाकर सोऊंगी सिधा डेली रात में तीन मज़ें सो रहे हैं सुबार साथ वज उठ जा रहे हैं उसक नतीजा है तो उम्मीद करते हो कि तरह समझ में आ गया होगा मिलूंगे अपने अगली क्लास में क्लास को एंड कर दो आ गई हैं तो तान्या मैं आज नहीं क्लास को एंड कर रहे हैं